बारत में आगरा का ताज महल दुनिया के आठ अजूबों में से एक है दोस्तों ये सच्चे प्यार की एक निशानी है अपनी पतनी मुम्ताज महल की याद में दुनिया के आठ वे अजूबे ताज महल को मुगल बाश्या शाहजाने बनवाया था हेलो दोस्तो एक बार फिर स्वागते आपका मेरी यूट्यूब चैनल एशियाउन विल्स पर तो कैसे हैं आप सब उमेदे सब ठीकी होंगे बढ़िया होंगे अपने घर में सेफ होंगे दोस्तो आगरा का ताजमेल विश्व के आठ अजुवों में से एक है क्योंकि सिर्फ देखने में खूपसूरत ही नहीं बलकि ताजमेल का इतिहास जो एक आत्मा को उसकी भव्यता से जोड़ता है इसको देखकर हमारा मन खुशी से भर जाता है क्योंकि अगर ये प्रेम के लिए नहीं होता तो दुनिया से एक अच्छा एग्जामपल छीन लिया जाता ये एक एग्जामपल है कि एक आदमी अपनी पत्नी से कितना ज्यादा प्यार करता था कि जब वो इस दुनिया में नहीं रही लेकिन तब भी उनकी यादें उस आदमी के पास थी और तब उन्होंने ये डिसाइड किया कि ये याददाश कभी मिट नहीं पाएंगी ये आदमी और कोई नहीं बलकी मुगल समराट शाजा थे जो अपनी प्रिये पत्नी मुम्ताज महल को दुनिया में सबसे ज़्यादा प्यार करते थे मुम्ताज मुस्लिम फार्सी राजकुमारी थी जिनका शादी से पहले नाम अर्जोमंद बनू बेगम था वह मुगल समराट जहांगीर और अकबर के मान पोते के पुत्र थे ये 14 साल की उम्र में मुम्ताज से मिले और उस से प्यार करने लगे 5 साल बाद 1612 में उन्होंने शादी कर ली मुम्ताज महल की 1631 में डैथ हो गई जबकि उन्हें उनके 14वे बच्चे को जनम देना था वाने में 22,000 मजदूरों और 1000 हातियों की जरूरत आई ताज महल पूरी तरह से सफे संग्मर्मर से बनाया गया है जिसे पूरे भारत और एशिया से लाया गया था लगबग 32 मिलियन रुपे लगने के बाद ताज महल 1653 में पूरी तरह से बनकर तयार हुआ तो दोस्तों ये थी दुनिया के आठवे अजूबे ताज महल की प्यारी सी हिस्ट्री अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करके बैल लोटिफिकेशन को आउन करना न पूलें तब तक आप ता यारे से चैनल के साथ